नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Namrata bhadauria, Indian YouTuber, और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, क्या आप भी परेशान हैं अपने पेशाब की जलन से, पेशाब की दर्द से, या फिर आपके पेशाब में इन्फेक्शन हो चुका है, या फिर आपको रुक रुक के पेशाब आता है? इनमें से अगर कोई भी प्रॉब्लम अगर आपको है तो ये जो मेरा नुस्खा है, ये मेरा नुस्खा आपकी पेशाब की जलन, सूजन और पेशाब में इन्फेक्शन को ख़त्म करेगा और पेशाब भी आपका खुल करके आएगा। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, दोस्तों में शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना, साथ ही साथ ऑल पर प्रेस करना। इससे होगा ये जो नई वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा सबसे पहले। अब बात करते हैं इस नुस्खे की। दोस्तों, पेशाब में जलन या फिर इन्फेक्शन ये एक आम समस्या बन चुकी है। ये बच्चों तक कोई समस्या हो जाती है और बड़ों को भी समस्या हो जाती है। ये चाहे महिला हो या फिर पुरुष, सभी लोगों को इस प्रॉब्लम हो जाती है। तो इसके लिए आप कुछ ना करें, बस आप ये मेरा नुस्खा लीजिए और आप देखना आपको मात्र दो दिन में ही आराम मिल जाएगा। तो चलिए इसको हम क्या करेंगे, इसके लिए हम लेंगे धनिया। यहाँ पे मैंने सूखा धनिया लिया है और इसका बना लिया है पाउडर। तो आपको धनिया का पाउडर बनाना है। अब इसके बाद में इसकी दूसरी सामग्री है, ये है दोस्तों मिश्री। मिश्री आपको लेनी है धागे वाली, जो चीनी वाली आती है वो नहीं, धागे वाली मिश्री लीजिए और इसका भी आप पाउडर बना लीजिए। तो यहाँ पे मैंने इसका भी पाउडर बना लिया है। अब इसके बाद में आपको क्या करना है, एक गिलास लेना है पानी। पानी आपको बिल्कुल नॉर्मल लेना है, गुनगुना वगैरह कुछ नहीं करना है। नॉर्मल पानी लीजिए और नॉर्मल पानी लेने के बाद में आप इसमें डाल दीजिए धनिया पाउडर। दोस्तों, ये मेरा नुस्खा बहुत ही ज़्यादा गजब का है, आजमाया हुआ है, इसे आप ज़रूर ट्राई करना। आप देखेंगे आपके पेशाब की इन्फेक्शन बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो इसमें हम क्या करेंगे, आधा चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर और इसको मिक्स करेंगे। अब इसके बाद में इसमें दूसरी सामग्री हम डालेंगे, वो है दोस्तों मिश्री। मिश्री हम कितनी डालेंगे, मिश्री की भी हम क्वांटिटी उतनी ही रखेंगे, यानी कि आधा चम्मच। तो चलिए मिश्री भी हम आधा चम्मच डाल देंगे। अगर आप डायबिटीज के पेशेंट हैं तो आप इसमें मिश्री ना डालें, ठीक है ना, ये ऐसे भी फ़ायदा करेगा। तो ये मैंने डाल दिया है इसमें मिश्री आधा चम्मच। अब इसके बाद में हमें इसमें एक सामग्री और डालनी है। दोस्तों, ये जो मेरा नुस्खा है इसे आप ज़रूर ट्राई करना। ये आपकी पेशाब में जलन, सूजन, दर्द सब खत्म करेगा। अगर पेशाब पेशाब में इन्फेक्शन है, एक भी लक्षण का आपको देखते हैं, बुखार आ रहा है या कमर में दर्द हो रही है या फिर आपके पेशाब करते समय ब्लड आ जा, ब्लड जा रहा है, अगर इनमें कोई कोई सा भी लक्षण दिख रहा है अगर आपको, तो आप तुरंत ये मेरा नुस्खा यूज करिए, आपको मात्र दो दिन में ही आराम मिलेगा। अब इसमें हम डाल देंगे आधा लेमन, आधा लेमन यानी कि नींबू का जूस। अब आप सभी लोग जानते हैं जो ये नींबू है ये क्या करता है, ये क्लीन करने का काम करता है, यानी कि सफाई करने का काम करता है। ये नींबू आपकी किडनी को साफ करेगा, जिससे कि आपको पेशाब भी खुल करके आएगा और इन्फेक्शन को, यानी जो बैक्टीरिया इन्फेक्शन पैदा करते हैं उन बैक्टीरिया को भी ये नींबू खत्म करेगा। आप देखना आपको कितनी जल्दी आराम मिलेगा। अगर आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा गर्मी बढ़ गई है तो उसको भी ये शांत करेगा नींबू। तो अब इन चीज़ों को मैंने डाल करके इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब ये नुस्खा आपका तैयार हो चुका है। अब आप इसको लेंगे कैसे दोस्तों, इसे आपको लेना है सुबह सुबह खाली पेट। सुबह सुबह जब आप फ्रेश होकर के आएंगे तो इसको आप सुबह खाली पेट एक गिलास पी लीजिए, इसी तरीके से नुस्खे को तैयार करके। और इसी तरीके से नुस्खे को तैयार करके आपको शाम को भी लेना है, यानी सुबह शाम दोनों टाइम आपको लेना है। जब आप सुबह इसको पिएं खाली पेट तो आधे घंटे तक कुछ भी ना खाएं, उसके बाद में आप नाश्ता पानी कर सकते हैं। तो इसको लेना आप ज़रूर, ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद नुस्खा है। तो इस तरीके से अगर आपका urine Infection बहुत ज़्यादा पुराना है तो इसको आप लगातार आठ दिन तक ले लीजिए, आपका urine Infection बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। आराम तो आपको पहले दिन से ही मिलने लगेगा। लेकिन अगर आपको अभी शुरू हुआ है इन्फेक्शन होना या जलन होना तो आप इसको पी लीजिए, मात्र आपको दो से तीन दिन में आराम मिल जाएगा। इसे आप ट्राई जरूर करिए, ये बहुत ही ज़्यादा गजब का रामबाण नुस्खा है। और इसके साथ साथ आप ढेर सारा पानी पिएं, यानी कि पूरे दिन में आप कम से कम दस गिलास पानी तब भी पिएं तो आपको देखना पूरा आराम मिलेगा। कभी-कभी ऐसा होता है कि जलन होने यानी कि इन्फेक्शन हो जाता है, क्यों होता है, कभी-कभी शरीर में पानी की कमी हो जाती है। तो इसलिए आप ये नुस्खा लीजिए और पानी पीजिएगा, आप देखना आपके इन्फेक्शन बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, जड़ से ख़त्म हो जाएगा, urine Infection का नामो निशान खत्म होगा और पेशाब आपकी खुल करके आएगी। चलिए दोस्तों, वीडियो को लाइक करिए।